हेलो एवरीवन, मेरा नाम ईशान है। आज हम लोग 14-15 नवंबर के Current Affairs स्टार्ट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आप लोग कोई ना कोई एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे होगे और आप लोगों को दूसरे सब्जेक्ट्स भी पढ़ने होते हैं। इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ कि जो वीडियो है वो 10 से मैं 15 मिनट की ही वीडियो बनाऊँ और उसमें मैं फ़ोटो भी ऐड कर देता हूँ ताकि आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहें, जिससे कि आप जब भी Current Affairs एग्जामिनेशन के टाइम, एग्जाम के टाइम पे रिवाइज करोगे तो आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहें। और एक क्वेश्चन मैं हमेशा आपके ला, आपके लिए, आप लोगों के लिए लास्ट में छोड़ देता हूँ ताकि आप उसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, जिससे कि वो भी चीज़ें आपको याद रहें। ठीक है, तो आप लोग कोशिश करिएगा प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, at which place Union Minister Doctor Jitendra Singh has launched India's first national repository for life science data, the Indian Biological Data Centre? किस स्थान पर केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने जीवन विज्ञान डेटा के लिए भारत का पहला राष्ट्रीय भंडार भारत भारतीय जैविक डेटा केंद्र लॉन्च किया है? ये हमारी पिछली वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। इसका सही आंसर है ए फरीदाबाद, फरीदाबाद हरियाणा। बात करेंगे इंडियन बायोलॉजिकल डेटा सेंटर की, तो ये काफ़ी बड़ा डेटा सेंटर बनाया गया है जिससे कि जिससे कि इंडिया के अंदर में जितने भी बायोलॉजिकल डेटा जनरेट होते हैं लैब्स के अंदर में, उसको यहाँ पे सबमिट किया जा सकता है। अगर वो किसी बीमारी से रिलेटेड डेटा है तो उसको हम लोग यहाँ पे रिसर्च कर सकते हैं, जिससे कि उसकी वैक्सीन या जो उसकी जो दवाइयाँ हैं वो डेवलप की जा सके। आप लोगों ने कोविड के टाइम पे एक टर्म सुना होगा जिसको हम लोग बोलते हैं जीनोम सीक्वेंसिंग। जीनोम सीक्वेंसिंग को अगर हम लोग आसान भाषा में समझने की कोशिश करें तो वो वायरस का बायोडेटा होता है कि वायरस कैसा होगा, कैसे हमले करता है, कैसे बढ़ेगा, या कौन सी बीमारी का वायरस है, या वो जो बैक्टीरिया है कितना नुकसानदेह हो सकता है। इसी के आधार पर वायरस की वैक्सीन, दवाइयाँ या उपचार संभव है। तो इस टाइप के जितने भी हम लोग जो रिसर्च कर पाते हैं वो इस टाइप के जो बड़े बायोलॉजिकल डेटा सेंटर हैं यहीं पे हम लोग कर सकते हैं। अब ये इंडिया के अंदर में भी स्टार्ट हो चुका है, फरीदाबाद के अंदर में। ठीक है, इस न्यूज़ के बारे में और आगे देखते हैं। इस न्यूज़ के की पॉइंट्स देख लेते हैं। फरीदाबाद में भारत के पहले बायोलॉजिकल डेटा सेंटर की शुरुआत की जा चुकी। 100 करोड़ की लागत से ये बनाया गया है। इस लाइफ साइंस डेटा सेंटर के पास 4 पेटाबाइट तक का स्टोरेज रखने की क्षमता है और ये उच्च क्षमता वाली सुपर कंप्यूटिंग सुविधा ब्रह्म से लैस है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज है और दूसरा जो हमको कंप्यूटिंग पावर चाहिए रहती है डेटा को प्रोसेस करने के लिए वो यहाँ पे मौजूद है। इस सेंटर के जरिए आने वाली कोरोना जैसी बीमारियों की पहचान और रिसर्च में मदद मिलेगी। इस सेंटर के अंदर में एक घंटे में किसी भी बीमारी की जीनोम सीक्वेंसिंग की जा सकेगी और यह सेंटर लाइफ साइंस से जुड़े तमाम डेटा का संग्रह कर सकता है। इसको दो डेटा पोर्टल में बांटा गया है। पहला है इंडियन न्यूक्लियोटाइड डेटा आर्काइव होगा, जो किस, जो इसी तरीके की अन्य देशों के साथ मिलकर साझा, मिलकर काम करेगा। दूसरा पोर्टल जो है I N D A access control है, जिसका जिसका जो डेटा है किसी अन्य देश के साथ साझा नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, Prime Minister Narendra Modi unveiled Statue of Prosperity, the 108 feet tall bronze statue of Nadaprabhu Kempegowda in which city? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया? इसका आंसर है सी बेंगलुरु, बेंगलुरु कर्नाटका। पीएम मोदी ने बेंगलुरु के संस्थापक नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया। इन्हीं के नाम पे ही बेंगलुरु का एयरपोर्ट है, जिसको, जिसका नाम है केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और अगर बात करें इस स्टैच्यू की, तो ये जो स्टैच्यू है इसका नाम दिया गया है स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। हिंदी में बोले समझे इसको तो समृद्धि की मूर्ति, जो कि वर्ल्ड बुक के, वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के अनुसार किसी शहर के संस्थापक की पहली और सबसे ऊंची कांस्य प्रतिमा है। बात करें इसको डिजाइन किसने किया है, तो इसको डिजाइन किया है राम वांजी सुतार। इनका नाम आप पहले भी सुन चुके होंगे। इन्होंने ही स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो कि केवाड़िया गुजरात में है, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्टैच्यू है, उसका भी डिज़ाइन इन्होंने ही किया था। और अगर बात करें कर्नाटका की, तो कर्नाटका के जो चीफ मिनिस्टर हैं वह है बसव, बसवराज बोम्मई, और जो वहाँ के गवर्नर हैं वह है थवर सिंह गहलोत, और जो कैपिटल है कर्नाटका का वह है बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, who has become the friendship ambassador of Switzerland? Switzerland का फ्रेंडशिप एम्बेसडर कौन बन गया है? तो इस फोटो से आप पहचान गए होंगे। इसका आंसर है B Neeraj Chopra. Switzerland tourism ने ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को फ्रेंडशिप एम्बेसडर नियुक्त किया है। वो अपनी नई भूमिका में भारतीय जो यात्रियां हैं, जो या, यात्रियों को एडवेंचरस स्पोर्ट्स और ग्रेट आउटडोर्स का प्रदर्शन और प्रचार करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, Indian Army launched a single window facility for the welfare and the grievance redressal of army wives, what is the name of it? Indian Army ने एक सिंगल विंडो, एक ऐसा पोर्टल लॉन्च किया है जिससे कि आर्मी वाइफ्स की जो ग्रीवियंस है उसको, उसका निवारण किया जा सके। उसका नाम क्या है, ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है बी, वीरांगना सेवा केंद्र। ये जो प्रोजेक्ट है इसको इनॉग्रेट किया गया president army wives welfare association के द्वारा। ये किया गया दिल्ली के अंदर में, दिल्ली कांट में। और ये एक पोर्टल बनाया गया है जिसका नाम है, जिस जो जिस पोर्टल का वेबसाइट है W W W dot Indian army veteran dot G O V dot in. इस पोर्टल के थ्रू जो भी शिकायतें हैं उसको हम लोग रजिस्टर कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं और फीडबैक भी दिया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Gandhi Peace Foundation has announced the award of its prestigious Kuldip Nayar Patrakarita Samman for 2022 to whom? Gandhi Peace Foundation ने 2022 के लिए अपने प्रतिष्ठित कुलदीप नायर पत्रकारिता सम्मान से किसे सम्मानित करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर है डी, आरफा खानुम शेरवानी। ये द वायर की सीनियर एडिटर है, द वायर की सीनियर एडिटर है। ये जो अवार्ड है इनको 2022 के लिए मिला है। 2021 के लिए मिला है अजीत अंजुम। ये एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं और यूट्यूबर हैं। बात करें इस अवार्ड की तो ये जो अवार्ड है उन जर्नलिस्ट को दिया जाता है जो कि इंडियन लैंग्वेज पे काम कर रहे हैं और कंट्रीब्यूट कर रहे हैं डेमोक्रेटिक वैल्यू और इंडिपेंडेंट मीडिया को। ये जो अवार्ड है इसकी शुरुआत 2017 में हुई थी और जो पहले अवार्डी थे इस ऑनर के लिए वो थे रवीश कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Bhopal railway station has been awarded a 4-star Eat Right station certification for providing high quality nutritious food to passengers. FSSAI has been established in which year? Bhopal railway station को यात्रियों को उच्च गुणवत्ता पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए 4 स्टार ईट राइट स्टेशन प्रमाणन से सम्मानित किया गया। FSSAI की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? इसका आंसर है बी, 5 सितंबर 2008। FSSAI का फुल फॉर्म होता है food safety and standards Authority of India. ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि Ministry of Health and Family Welfare के अंडर में काम करती है। FSSAI has been established under the Food Safety and Standard Act of 2006। इस एक्ट के थ्रू इसको बनाया गया था। बात करें इस न्यूज़ की, तो ये जो न्यूज़ है इसमें ये जो कैंपेन चलाया है FSSAI ने 2018 में इसको लॉन्च किया था और इसमें वो रेटिंग देती है अलग-अलग स्टेशंस को 1 से 5 के बीच में। तो इसी कड़ी में जो भोपाल की जो रेलवे स्टेशन है उसको 5 स्टार ईट राइट स्टेशन दिया गया। और बात करें इस कैंपेन की, तो इस कैंपेन की शुरुआत 2018 में तो हुई। इस, इससे एक फूड सिस्टम बनाया जा रहा है जिसके अंदर में हेल्दी, सस्टेनेबल और सेफ फूड ट्रैवलर्स को प्रोवाइड किया जा सके। और बात करें 5 स्टार रेटिंग वाले स्टेशंस की, तो Chandigarh railway station, Chandigarh railway station 5 star rating वाला एक स्टेशन है। दूसरा अगर बात करें इसके बाद है Anand Vihar terminal railway station Delhi के अंदर में, फिर है छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई, फिर है मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन और पांचवा है वडोदरा रेलवे स्टेशन। ये 5 ऐसे रेलवे स्टेशन हैं जिनको 5 स्टार रेटिंग है और भोपाल का जो है इसको 4 स्टार रेटिंग मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, who beats Himachal to win in Syed Mushtaq Ali trophy T twenty tournament title at the Eden Garden stadium. Eden Garden stadium में Syed Mushtaq Ali trophy T twenty tournament का खिताब जीतने के लिए हिमाचल को किसने हराया? तो इसका आंसर है बी मुंबई। ये जो फाइनल मैच था मुंबई और हिमाचल के बीच खेला गया ईडन गार्डन्स कोलकाता के अंदर में, ठीक है। इसमें मुंबई ने हिमाचल को हरा दिया और अपना पहला सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जीत लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आप लोग अभी तक वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो। इससे दो चीज़ें होंगी, मेरे को तो अच्छा लगेगा ही, साथ में यूट्यूब भी इस वीडियो को और लोगों तक सजेस्ट करेगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, recently Ministry of Youth Affairs and Sports announced that the Dhyan Chand Khel Ratna award 2022 will be given to. राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 की घोषणा कर दी गई। तो इसका जो आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी क्वेश्चन से हम लोग अगली वीडियो को स्टार्ट करेंगे और डिटेल में इस न्यूज़ से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है सारी कवर करेंगे, जिसके अंदर में हम लोग ध्यानचंद अवार्ड हो गया या अर्जुन अवार्ड्स हो गए, सारे डिस्कस करेंगे। इस साल 25 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड्स मिलेंगे और 30 नवंबर को ये अवार्ड्स दिए जाएंगे। ये हम लोग सब कल डिटेल में, कल की वीडियो में डिटेल में हम लोग कवर करेंगे। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए।
ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। Thank you.